असलाम अलेकुम दोस्तों I am your instructor शकील खान and welcome to a new course कोर्स का टाइटल है React.js Context and Hux याने इस complete playlist में हम सीखिंगे React Hux and Context API के React Hux किया है और Context API किया है दोस्तों इस course को स्टार्ट करने से पहले आपको React.js के basics आना चाहिए अगर आपको React.js के basics clear है तो पिर इस playlist को आप watch कर सकते हैं अगर आपको clear नहीं है तो पिर मैंने एक series already create किया है React.js पर तो वो playlist आपने must watch करना है और उसका link मैंने आपको नीचे दिया है वीडियो के description में तो इस series को स्टार्ट करने से पहले आपको React.js के basics आना चाहिए ठीक है दोस्तों तो first of all what is React.js किया है दोस्तों React.js लाइबरीरी में functional components में हम state को use नहीं कर सकते हैं React.js लाइबरीरी में functional components में हम state को use नहीं कर सकते हैं state हम serip class-based component में हम use कर सकते हैं लेकिन React.hocs के help से अब हम use कर सकते है stat and functional components React.hocs के help से अब हम use कर सकते है stat and functional components और state के अलावा और भी मस्जीद features है जिसको हम use कर सकते हैं functional components में तो वो तमाम चीज़े हम सेखेंगे इस complete playlist में ठीक है दूस्तो और दूसरा हमारे पास है context API तो दूस्तो context API को explain करने से पहले में आपको देता हूँ example सा example दूस्तो यहाँ पर दिखेंगे हमारे पास है एक diagram और यहाँ पर हमारे पास है info, contact, about, contact list and about info अब दूस्तो इस app का मतलब है f component यानी app.js फिर है contact तो contact का मतलब है contact.js component फिर है about तो about का मतलब है about.js फिर है contact list.js और पास हमारे हमारे पास है about info.js दूस्तो लेट से app component के अंदर हमने define किया है state f component के अंदर हमने define किया है state और उस state के अंदर हमारा data store है और वो data हमें required है contact, about, contact list and about info components में तो हमने क्या करना है तो इन चारू components को as a prop वो state हम फास कर सकते हैं दोस्तो एक हद तक तो यह काम ठीक है एक हद तक यह काम ठीक है अगर हमारे पास हो react small application तो इस तरह हम कर सकते हैं as a prop state को हम फास कर सकते हैं लेकिन अगर हमारे पास हो large application तो यह पिर हमारे लिए बिलकुल मुश्किल हो जाएगा यह हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा हरद पास state को as a prop पास करना किसी भी component को तो फिर हमारे लिए मुश्किल है तो इस situation में context API हमारा help कर सकता है इस situation में context API हमारा help कर सकता है दोस्तो context API के तरूँ से हम global state define करते हैं context API के तरूँ से हम global state define करते हैं और उस state में हम अपना data save करते हैं और फिर वो data किसी भी component में हम easily access कर सकते हैं यानि app component, contact component, about component, contact list and about info component तो किसी भी component में वो global state हम easily access कर सकते हैं तो दोस्तो context API बिल्कुल opposite है Redux का context API बिल्कुल opposite है Redux का अगर आपने पहले से काम किया है Redux में तो आपको तोड़ा सा idea होगा Redux हमारे पास एक टूल है state management के लिए तो context API भी हमारे पास एक टूल है state management के लिए ठीक है तो context API के तुरूँ से हम global state define करते हैं और फिर वो state किसी भी component के अंदर हम easily access कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो यह तो था हमारे पास तोड़ा सा intro about context API and react hocks तो अब हमने install करना है react application ठीक है तो simply मैं इस तरह करता हूँ कि मैं open करता हूँ अपना command line tool command prompt और फिर मैं जाता हूँ eDrive में और दोस्तो react application create करने से फिर लिए आपने install करना है node.js और आपको अलड़ी फता है कि first of all हमने install करना है node.js और node.js अलड़ी मैंने install किया है ठीक है तो अब मैं मौझूद हूँ eDrive के अंदर तो यहाँ पर मैं add करता हूँ npx create react app और फिर मैं देता हूँ अपने project का name so let's say context app और फिर मैं press करता हूँ enter की अब हमने just wait करना है तोड़ा साम तो अब यह install हो जाएगा तोड़ी दियर में ठीक है just wait just wait दोस्तो एप create हुआ है successfully तो अब मैं simply करता हूँ cd into context app और फिर मैं करता हूँ code. यानि इसको मैं open करता हूँ vs code में और इसके बाद मैं करता हू npm start so just wait a moment और या पर या पर या पर या पर अपन हो गया so simply close welcome and now wait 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 yeah so now we have this reactf तक तो अब जाता हूँ src में और यहां से मैं delete करता हूँ apptest.js delete इसके अलावा index.css not js and text.css yes यह पर हमार पास है logo.svg तो इसको भी मैं करता हूँ हो delete service worker.js delete setup tests अब मैं जाता हूँ app.js में यहां से मैं करता हूँ delete svg इसके बात header यह पर हमार पास होगा h1 और होगा context api and hooks और अब मैं जाता हूँ index.js यह से मैं करता हूँ delete index.css इसके अलावा e-line यह service worker वाला और e-b let's it save the file so now let's go to the browser यह पर दिकन आमार पास है context api and hooks तो दूस्तो आज की लिए यह copy है हमने install किया हमने हमने create किया अपना react app ठीके और यहां पर मैंने किया clean up react को और इससे पोडर को मैंने किया clean up ठीके आपको जो भी issue हो तो प्लीज आप comment कर सकते हैं और वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपनो दोस्तों के साथ और मेरा चैनल को subscribe कर दें बेल ऐकन को प्रेस कर दे अपना thank you thank you so much and I will see you in the next video